प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंग्लिश के नियमों का यूज कैसे करें। अभी तक हमने इंग्लिश के नियम पढ़े, जिसमें लगभग अठहत्तर वीडियो हमारे इंग्लिश के नियमों पर पड़ी है, इंग्लिश के नियमों पर पड़ी है। तो अगर हम इनका यूज करना सीखें तो किस प्रकार से करेंगे। तो आपके सामने एक शब्द है, आपके सामने एक शब्द है, देखिए आपके सामने एक शब्द है इस प्रकार से। तो अगर हम इसे पढ़ें तो हम कहते हैं यह लिखा है पिकल, पिकल। तो हमने कैसे बताया कि यह पिकल है, जबकि हम क को के पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर सी के है, यहाँ पर सी के है। अगर आप सी को हटा दें, इसी के को पढ़ें, तो यहाँ पर आप इसे के को क पढ़ सकते हैं, तब इसका अर्थ बदल जाएगा। तो देखिए पी आई को हम पी पढ़ेंगे, सी को क्या पढ़ें, सी को हम क भी पढ़ते हैं, सौ भी पढ़ते हैं। अगर सी को यहाँ पर क पढ़ा गया, के को भी क पढ़ा गया, तो हमारे हिसाब से यहाँ पर इस प्रकार से होना चाहिए। देखिए, या हम इसे आधा लिखें या पूरा लिखें, तो यहाँ पर हो गया है पिक कल। एल को पढ़ा हमने लो, ई का अर्थ आपको पता है, ई साइलेंट होता है। अब ई साइलेंट क्यों है, ई साइलेंट क्यों है, इसके भी नियम हमने पढ़ाए थे। जब जब किसी शब्द के अंत में ई हो तो वहाँ पर ई साइलेंट होगा, अर्थात ई को नहीं पढ़ा जाएगा। अब आप देख रहे होंगे पिकल का उच्चारण इस प्रकार से हो रहा है, जबकि यह अशुद्ध है। तो ऐसा क्यों, इसे हम इस प्रकार से क्यों पढ़ते हैं? सिंपल, हिंदी अलग होती है और इंग्लिश अलग होती है। शुद्ध तो यही है, परंतु क्यों? इंग्लिश का एक नियम है कि पी आई को तो हम पी ही पढ़ेंगे, लेकिन इंग्लिश का नियम कहता है कि सी के अगर किसी शब्द में एक साथ हो तो वहाँ पर इनका उच्चारण क होता है। सी के का उच्चारण क होता है। तब हम यहाँ पर अगर सी के का उच्चारण क होता है तो यहाँ पर हम इस वाले क को हटा देंगे, तब हमारा यहाँ पर क हो जाएगा और अंत में एल को लो ही पढ़ा जाता है। तब ये हमारा बना पिकल अर्थात शुद्ध शब्द। तो इस प्रकार से हमें इंग्लिश के नियमों का यूज करना है। नेक्स्ट वीडियो में और नियमों पर चर्चा करेंगे, लेकिन सी के वाला एक नियम यहाँ पर निकला है, इसकी भी वीडियो आपको नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.